मन को नियंत्रित करके उसके परे जाकर कहीं और न फंस जाए। इसीलिए अब अगले ओवी में कहते हैं, बुद्धि नवेसी तू निश्चय, निद्रा काली होत से लय, जागता देही व्याप्त होय, याहू न वेगळा तू आत्मा। बुद्धि नवेसी तू निश्चय, तो जैसे तुम देह नहीं हो, प्राण नहीं हो, मन नहीं हो, उसी प्रकार से तुम बुद्धि भी नहीं हो। देखो ध्यान से सुनना, ये जो चार अनुभूतियां है, जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति, समाधि। जागृत अवस्था बुद्धि प्रधान है, स्वप्नावस्था मन प्रधान है, सुषुप्ति अवस्था अहंकार प्रधान है और समाधि चित्त प्रधान है। तो ये जो चार अवस्थाएं हैं ये हमारी नहीं है। देखो, ये मन बुद्धि चित्त अहंकार इनकी है, लेकिन चक्कर क्या है, हमने इनके साथ तादात्म्य कर लिया है, देह के साथ तादात्म्य कर लिया और जागृत अवस्था शुरू हो गई, मन के साथ तादात्म्य कर लिया, फिर स्वप्न शुरू हो गया, दोनों के अभाव के साथ तादात्म्य कर लिया, सुषुप्ति शुरू हो गई, और निरभ्र आकाश तुल्य मन शांत है तो समाधि हो गई। देखो, इसीलिए महाराज बुद्धि नवेसी तू निश्चय। हम बुद्धि नहीं है माने क्या, ध्यान से सुनना, बुद्धि का स्थान क्या है? बुद्धि के दो, दो चीजें हैं। एक तो बुद्धि में विवेक है, ये अच्छी बात है बुद्धि की। विवेक के द्वारा ही हम अपने मन से, जीवन से ऊपर उठ सकते हैं। विवेक क्या है? क्या हमारा जीवन भोगमय हो या योगमय हो, ये विवेक है। देखो, क्या हम पशु है कि आहार निद्रा भय मैथुनम इसी में लगे रहे, कि हम मनुष्य है और इसी जन्म में हमारे माध्यम से प्रभु प्रकट हो। देखो, ये बातों को समझ लो संतो ठीक से। तो ये है बुद्धि का विवेक। क्योंकि बुद्धि में एक और चक्कर है और वो है कार्य कारण। हम ये कार्य कारण में इतने फंस जाते हैं कि हर चीज का ऐसा क्यों वैसा क्यों, इसका कारण क्या, उसका कारण क्या। और जब ये कार्य कारण गायब हो जाता है सुषुप्ति अवस्था में, तो हम शांत है। देखो, कार्य कारण के कारण ही यह बुद्धि जिंदा रहती है। यदि आप स्पष्ट रूप से स्वीकार करो, कार्य कारण मिथ्या, देखो कार्य कारण सत्य नहीं है। मैंने ये किया कारण, इसीलिए ऐसा हुआ कार्य। मैंने बच्चों को बड़ा किया कारण, इसीलिए वो बिगड़ गए कार्य। देखो, मैंने एक्सरसाइज की इसीलिए मेरा स्वास्थ्य ठीक है। मैंने मास्क लगाया इसीलिए मुझे कोरोना हो गया। कारण कार्य कारण कार्य कारण। देखो, परमात्मा क्या है? कार्य कारण के परे है। तो जो व्यक्ति कार्य कारण में उलझे हुए हैं उनको परमात्मा का दर्शन नहीं हो सकता। देखो, कार्य कारण का हमको उपयोग कैसे करना है? देखो, कारण की निष्पत्ति कार्य के कारण होती है। जैसे रोग है, अमुक अमुक रोग है, ये कैसे पता चलता है? उसके लक्षण क्या है? अमुक अमुक लक्षण हो गए तो अमुक अमुक रोग होगा। तो कार्य से कारण की निष्पत्ति होती है। इसी प्रकार से यह कार्य को हमने त्याग दिया तो कार्य कारण के परे चले गए। तो कैसे त्याग दे? अनावश्यक प्रश्न पूछ करके। जैसे हम बृहदारण्यक उपनिषद में पढ़ रहे हैं ना, इसका कारण क्या है, उसका कारण क्या है, उसका कारण क्या है, उसका कारण क्या है। फिर आखिर में जाकर के हमारे याज्ञवल्क्य जी गार्गी को स्पष्ट कहते हैं, फालतू के प्रश्न मत पूछो, जो शास्त्रों का विषय है उसमें बुद्धि मत लगाओ। अतीन्द्रिय विषय वेदाः प्रमाणम। जो विषय हमारी इंद्रिय मन बुद्धि के परे है उसमें हमको केवल शास्त्र के प्रमाण को ही स्वीकार करना है, दूसरे किसी प्रमाण को नहीं। इसीलिए वो भी कहते हैं कि इस अक्षर तत्व के बारे में ब्राह्मणों ने क्या कहा है, माने शास्त्रों ने क्या कहा है, ब्रह्मविद पुरुषों ने क्या कहा है, वो बताते हैं कि वो मोटा भी नहीं, पतला भी नहीं, करता भी नहीं, करता कर भोगता भी नहीं। देखो, इसीलिए बुद्धि नवेसी तू निश्चय, एक खामोखाम प्रश्न पूछने से हम अपने बुद्धि में फंस जाते हैं और इसी को अहंकार कहते हैं। कर्तृत्वाभिमान बुद्धि में होता है, मैंने ये किया, मैंने वो किया। देखो महाराज, तो अपने ये बुद्धि का हमको समझ करके त्याग करना है। तो ये जो सब कुछ हो रहा है ना, ये हरी इच्छा से हो रहा है। आपको जो करना है, योग्य करनी है, वो बढ़िया से बढ़िया करो और शांत रहो, प्रसन्न रहो। देखो, ये तो पूरा जीवन इसी में लगाएँगे। मैंने ये किया, मैंने वो किया, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। अरे यार, कभी शांत बैठना भी तो सीखो। बुद्धि न वैसी तो निश्चय। तो दो बातें हैं, हम जो भी कर रहे हैं उसकी आवश्यकता किसी को नहीं, पहली बात। देखो, फिर हम क्यों कर रहे हैं, दूसरी बात, टाइम पास करने के लिए। देखो।